जरा सोचिए मैं विक्रम बजाच लेकर आऊंगा आज आपके लिए ख़बरों के पीछे का रिसर्च और साच तो अब आप भी मेरे साथ जरा सोचिए कनईया देखो कैसे कान खड़े हो गए सबके मैं आप से बात कर रहा हूं कनईया का विरोध करने वाले देश भक्तों से उस बेचारे स्टूड़े ने तो देश से नहीं देश में आजादी की बात की थी गरीबी से, भुक मरे से, ब्रश्टाचार से आजादी अच्छा गरीबी से याद आया कि आजादी के 67 सालों के बाद भी गरीबी से लड़ने की अगर बात करनी पड़ती है तो उसके लिए जिम्मेदार कौन है लॉजिक तो ये कहता है कि जिसने इस देश पर सबसे जादा शासन किया हो जिम्मेदारी भी उनी की बनती है क्योंकि 67 सालों में से 60 साल कौन्ग्रेस ने ही राज किया तो जिम्मेदारी उनी की बनती है और पूर्वी भारत में देखें तो 40 साल तक CPM और TMC ने राज किया आहां वही दादा और दीदी की बात कर रहा हूँ तो भाईया अब जिसने इस देश में सबसे ज़ादा शासन किया हो कनया की जंग उनी के सामने होगी और ये गंगा तो उल्टी बह रही है कनया भाईया is absolutely fine with all these three और उन्हें लगता है कि देश की सारी गरीबी, प्रष्टाचार और भुकमरी का कारण ये नई सरकार है नई सरकार मतलब केजरीवाल की नहीं ओके, तो फिर बचा कौन? ये दो साल पुरानी मोधी सरकार जिनके सर पे हमने 67 सालों की समस्याओं का टोकरा डाल दिया और असल में इस देश को गरीबी देडे वालों के साथ अनया भाईया, बन गए, थेयरिस के दुनिया के सूपर हिरो जो ये तो बता सकते हैं कि इस देश में खराब क्या है लेकिन इस देश को अच्छा करने के लिए क्या करना चाहिए ये नहीं बता सकते इन्हें ये तो पता है कि अफजल की बरसी कैसे मनानी है पर लोगों के लिए टॉयलेट्स कैसे बनाने है ये नहीं पता इन्हें युवाओं को उकसाना तो आता है लेकिन इनी युवाओं को जॉब्स कैसे देने हैं ये नहीं आता इन्हें ये तो पता है कि कश्मीरी नारेबाजों को JNU कैंपस में कैसे गुसाना है लेकिन ये नहीं पता कि देश को सुरक्षित कैसे रखना चाहिए जड़ा सूचिये लड़की को छेडने के आरोप में तीन हजार का जुर्माना भरने वाला मतलब कि अपनी गरीब मा की एक महीने की पूरी तनक्वा जितना वो आदश बालक महिला दिवस पर भाशर देता है मतलब कि लड़की छेडने वाले क्रांतिकावी और बेटी बचाओं बेटी पढ़ाओं का सूत्र देने वाले अत्याचार की लीजिये ब्रेकिंग न्यूज अभी अभी न्यूज मिली है कि पश्चिब बंगाल में सीपियम ने कनया भाया को चुनाव के लिए स्टार प्रचारक चुना है समझे अच्छा केजरी वाल को तो इनका भाशन अच्छा लगता है बर्खा को इनकी स्माईल अच्छी लगती है और राहूल को जाने दीजिए बच्छों को सीरिस टापिक में इनवाल नहीं करते अब ज़रा सोचिए ये कनया गरीबी के विरोध में लड़ रहा है या केवल मोधी के विरोध में ऐसे आंदोलन से हमारा देश जुड रहा है या टूट रहा है देश मजबूत हो रहा है या कमजोर ये, जरा सोची